जगदीश सुधीश भवेश विभो परमेश परात्पर भूतपित प्रणतं पतितं हत बुद्धिबलं जनतारण तारयतामितम्।
हर हर महादेव मित्रों, आपका अपने इस YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आज के भारतीय पंचांग के बारे में। आज का दिनांक 13 नवंबर 2021, दिन शनिवार, ऋतु शरद, मास कार्तिक, पक्ष शुक्ल पक्ष, तिथि दशमी, नक्षत्र शतभिषा, राहु काल 9 बजे से 10:30 बजे तक अशुभ मुहूर्त है। अभिजीत 11:43 से लेकर 12:26 तक शुभ मुहूर्त रहेगा। एकादशी 14 नवंबर की है। संकष्ट चतुर्थी व्रत 23 नवंबर की है। कार्तिक पूर्णिमा 19 नवंबर की है। अमावस्या 4 दिसंबर की है। आज का विचार, उत्तम से सर्वोत्तम वही हुआ है जिसने आलोचनाओं को सुना है और सहा है। तो चलिए अब हम बात करते हैं राशिफल के बारे में। एक एक राशि के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का राशिफल। मेष राशि, आज का दिन मिला जुला रहेगा। कारोबार की स्थिति यथावत रहेगी। कठिन परिश्रम से सभी कार्य सफल होंगे और मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा। अनावश्यक खर्च बढ़ने से तनाव में रह सकते हैं। स्वास्थ्य की स्थिति कमजोर रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। धर्म ध्यान में रुचि बढ़ेगी। मांगलिक आयोजनों में शामिल हो सकते हैं। परिवार में बड़ों का स्नेह व विश्वास प्राप्त होगा। वृषभ राशि, आज का दिन उतार चढ़ाव भरा रहेगा। कारोबार में आर्थिक लाभ मिल सकता है, लेकिन फैसले सोच समझकर लेने होंगे। सौदे संभल कर करें, अन्यथा किसी बड़े नुकसान की भी संभावना रहेगी। मित्रों से अच्छे संबंध रहेंगे और परिवार में हर्ष उल्लास का वातावरण रहेगा। नौकरी पेशा वर्ग में उत्साह बना रहेगा। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होंगे। यात्रा पर जाने से बचें और स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मिथुन राशि, आज का दिन शुभ फलदायी रहेगा। कारोबार में अच्छा मुनाफा और नौकरी में तरक्की मिलने की संभावना रहेगी। आकस्मिक धन लाभ के योग भी रहेंगे। आमदनी बढ़ने से मानसिक सुख की प्राप्ति होगी और परिवार के साथ धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं। पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है। जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें। घर में मांगलिक कार्य हो सकते हैं। खान पान का ध्यान रखना होगा।
कर्क राशि, आज का दिन मिला जुला रहेगा। कारोबार लाभदायक रहेगा और नौकरी में तरक्की के साथ स्थान परिवर्तन के योग रहेंगे। लंबे समय से प्रयास कार्यों में सफलता मिलेगी। आमदनी में वृद्धि से आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, लेकिन पारिवारिक जिम्मेदारी पूर्ण होने से तनाव झेलना पड़ सकता है। खान पान में सावधानी रखें। मित्रों से कार्यों में मदद मिलेगी। सामाजिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी। सिंह राशि, आज का दिन अच्छा रहेगा। कारोबार में आशानुरूप सफलता और फायदा मिलेगा। व्यापार में नई ऊंचाइयों को छू सकते हैं। सामाजिक कार्यों में भाग लेने से समाज में प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी। अधिक परिश्रम से मानसिक एवं शारीरिक रूप से थकान व अस्वस्थता महसूस करेंगे। छोटी मोटी यात्रा करना पड़ सकता है। परिवार के साथ समय बिताएंगे। दाम्पत्य जीवन में खुशियां आएंगी। स्वास्थ्य का ध्यान रखें। कन्या राशि, आज का दिन शुभ फलदायी रहेगा। मेहनत के बेहतर परिणाम मिलेंगे। कारोबार में लाभकारी सौदे होंगे। व्यापारिक रुकावटें दूर होंगी। नए निवेश के अवसर मिलेंगे। नौकरी पेशा लोगों को कार्यक्षेत्र में बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। अनावश्यक खर्चों पर नियंत्रण रखें। परिवार का माहौल सुखमय होगा। जीवन साथी से सामंजस्य बना रहेगा। खान पान का ध्यान रखें। स्वास्थ्य संबंधी परेशानी आ सकती है। तुला राशि, आज का दिन अच्छा रहेगा। व्यापार लाभदायक रहेगा, लेकिन अनावश्यक खर्च बढ़ने से आर्थिक स्थिति कमजोर हो सकती है। संपर्कों के जरिए प्रगति के नए अवसर मिलेंगे, जिससे ऊर्जा व उत्साह से परिपूर्ण रहेंगे। पैतृक संपत्ति से धन लाभ होने के योग रहेंगे। परिवार में मांगलिक कार्यों की योजना बनेगी। जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। सेहत का ख्याल रखें। यात्रा लाभदायी रहेगी। वृश्चिक राशि, आज का दिन आर्थिक रूप से लाभकारी रहेगा। कारोबार में अच्छा मुनाफा और नौकरी में तरक्की मिलने के योग रहेंगे। प्रॉपर्टी और शेयर बाजार में निवेश से अच्छा लाभ मिलेगा। नए लोगों से मुलाकात हो सकती है। व्यक्तिगत स्वार्थ हावी हो सकता है। सेहत संबंधी समस्याएं बढ़ सकती हैं। कारोबार के सिलसिले में यात्रा भी कर सकते हैं। परिवार में किसी से मन मुटाव की संभावना रहेगी। धनु राशि, आज का दिन सामान्य रहेगा। बेरोजगार को रोजगार के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। व्यापारियों को थोड़ी अड़चने आ सकती हैं। कार्यक्षेत्र में कार्यभार बढ़ेगा और खर्च की अधिकता से आर्थिक स्थिति कमजोर रहेगी। सामाजिक कार्यों में मन लगेगा व समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगी। पारिवारिक जिम्मेदारी पूर्ण करेंगे। प्रभावशाली लोगों से मुलाकात होगी। जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा।
मकर राशि, आज का दिन उतार चढ़ाव भरा रहेगा। कारोबार की स्थिति सामान्य रहेगी। सफलता के कई अवसर हाथ आएंगे, लेकिन काम का बोझ बढ़ने से कई मौके हाथ से फिसल भी सकते हैं। क्रोध की अधिकता रहेगी, इसलिए वाणी पर संयम रखकर वाद विवाद से बच सकते हैं। सामाजिक गतिविधियों में शामिल हो सकते हैं। निवेश सोच समझकर करें। यात्रा पर जाने से बचें और स्वास्थ्य का ध्यान रखें। कुंभ राशि, आज का दिन मिला जुला रहेगा। व्यापार में लाभ के अवसर मिलेंगे, लेकिन उसके लिए कड़ा परिश्रम करना पड़ेगा। कार्यों में सफलता मिलने से नई ऊर्जा का अनुभव करेंगे। निवेश से बचना होगा। पारिवारिक संबंध मधुर होंगे। क्रोध पर नियंत्रण एवं वाणी पर संयम रखें। कार्यक्षेत्र सहकर्मी से विवाद हो सकता है। सेहत को लेकर चिंतित रहेंगे। किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। मीन राशि, आज का दिन सामान्य रहेगा। लंबे समय से अटकी योजना पूरी हो सकती है। नौकरी के नए अवसर मिलने की संभावना रहेगी। कार्यभार अधिक होने से शारीरिक और मानसिक रूप से थकान महसूस करेंगे। खर्च की अधिकता रहेगी। परिवार में किसी से मन मुटाव हो सकता है। मित्रों की सलाह काम आएगी। जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। यात्रा सुखद रहेगी। धर्म कर्म के प्रति आस्था बढ़ेगी। तो मित्रों, ये तो था आज का पंचांग व आज की राशिफल। अगर आप भी अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो आपके सामने दिए हुए नंबर पर संपर्क करें व चैनल से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें व कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट करें व चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आगे भी आपके बीच ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा। धन्यवाद। हर हर महादेव।